So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bank Nifty के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए, यानी कि एक्सपायरी के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी मैं इस चैनल पे Nifty और bank Nifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस के वीडियोस अपलोड कर देती हूँ, यहाँ तक के स्टॉक्स के ऊपर भी आपको मेरे चैनल के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे और एजुकेशनल पर्पस के ऊपर भी आपको मेरे चैनल के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो Bank Nifty के साथ। तो Bank Nifty की आज की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? 37,953 के पास Nifty बैंक आज बंद हुआ है। कल 38,100 के ऊपर की क्लोजिंग देने के बाद आज Nifty बैंक फिर से 38,000 के बिलो जाके बंद हुआ है। आज की अगर बात करें तो 37,762 का लो किया था Nifty बैंक ने और मैंने आपसे कहा था 37,500 एंड 37,000 डाउन साइड के लिए अभी इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन रहे हैं। और अगर Nifty बैंक फिर से इस सपोर्ट जोन को ब्रेक करता है तो यहाँ से और ज्यादा फॉल हम लोग देख सकते हैं और इस टाइम Nifty बैंक 36,000 को भी होल्ड नहीं करेगा। लेकिन आज 37,762 का ही Nifty बैंक ने लो किया था और डेज लो से रिकवरी करते हुए 38,461 तक हाई किया था और अब जाके 37,953 के पास Nifty बैंक ने क्लोजिंग दी है। तो आज स्टार्टिंग में हमें एक गिरावट देखने को मिली थी Nifty बैंक के अंदर और उस टाइम पे पीई के अंदर बढ़िया प्रॉफिट हुआ। मॉर्निंग में ही मैंने एक ट्रेड दिया था, हमने एक ट्रेड लिया था जो कि था 38,300 सी का, क्योंकि जो पूरा चैनल अगर हम लोग देखें, पूरा अगर पैटर्न देखें तो उस हिसाब से तो Nifty बैंक को मॉर्निंग में ही अपसाइड के लिए जाना था, लेकिन एसएल हिट हुआ और वहां पे हमने लॉस में बुक कर लिया था और फिर जाके मैंने 38,200 पी बाय किया 250 एंड 260 के पास और उसने बहुत ही बढ़िया रिटर्न दिया, 565 तक हाई किया था।
तो यहाँ पे पीई के अंदर मॉर्निंग में बढ़िया प्रॉफिट हुआ है, फिर जाके 37,800 के सपोर्ट के पास Nifty बैंक बहुत टाइम तक रुका था। और उसी समय मैंने कहा था मेंबर्स को कि यहाँ से रिकवरी पॉसिबल है। तो उसके 15 मिनट्स बाद first of all Nifty bank ने 38,000 को क्लियर किया और फिर 38,000 के 38,400 के तरफ हमें मूवमेंट दिखाया। तो अभी जो मार्केट चल रहा है वो रिस्की मार्केट है, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन बायर्स को ट्रैप करने की कोशिश है। तो यहाँ पे थोड़ा केयरफुल रहिएगा अगर आपको कुछ भी नॉलेज नहीं है ऑप्शंस का, ऑप्शंस के अंदर कैसे ट्रेडिंग होता है, क्या करना है, तो प्लीज़ अवॉइड कीजिएगा इस मार्केट को। थोड़ा मार्केट के अंदर स्टेबिलिटी आने दीजिएगा, एक हमें क्लियर मूव देखने दीजिएगा मार्केट का कि यहाँ से Nifty और Bank Nifty कहाँ पे बढ़ सकता है। तो आज Nifty पी के अंदर जो बढ़िया प्रॉफिट हुआ है, मैं कुछ देर के बाद यहाँ पे स्क्रीनशॉट्स भेजती हूँ मेंबर्स के प्रॉफिट के, वो चेक कर लीजिएगा। और अगर आप भी चाहते हैं Nifty Bank Nifty के अंदर डेली प्रॉफिट करना, तो आप भी प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी फीस सिर्फ और सिर्फ फोर थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ है। ये मंथली फीस है, इसमें एक्सपायरीज भी इंक्लूड है। और अगर आप चाहते हो सिर्फ और सिर्फ एक्सपायरी के दिन ट्रेडिंग करना तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर एक्सपायरी है। तो अगर आप कल के लिए ज्वाइन करना चाहते हो तो कल सुबह आठ बजे से पहले पेमेंट कर दीजिएगा, उसके बाद में जो भी पेमेंट्स आएंगे वो मैं नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए ऐड कर दूंगी, क्योंकि आठ बजे के बाद में बहुत काम होता है, वॉच लिस्ट बनानी होती है, मार्केट चेक करना होता है, तो इन सब के बीच में ऐड करने के लिए ग्रुप में टाइम नहीं मिलता है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। और अगर कुछ भी डाउट रहता है तो आप मुझे व्हाट्सएप के नंबर के ऊपर पूछ सकते हो। व्हाट्सएप का नंबर आपको यहाँ पे इस पब्लिक चैनल के ऊपर मिल जाएगा। तो आपको बस करना यह है कि पेमेंट हो जाने के बाद पेमेंट का जो स्क्रीनशॉट है वो इस नंबर के ऊपर सेंड करना है अपने नाम और नंबर के साथ। और आपको पेमेंट जो है वो यहाँ से करना है, ये क्यूआर कोड है या फिर इस यूपीआई आईडी से आप पेमेंट कर सकते हो। और अगर कुछ भी डाउट रहेगा आपको तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। और यहाँ पे इस ग्रुप के अंदर आपको यहाँ पे अर्निंग भी हो रहा है, साथ में लर्निंग भी हो रहा है, जो आपको कहीं और नहीं मिलेगा। क्योंकि यहाँ पे मैं डेली एक चार्ट भी प्रोवाइड करती हूँ Nifty Bank Nifty के लिए कि अगर एक सपोर्ट ब्रेक होता है तो नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ पे बना हुआ है। तो इन सब के बारे में आपको यहाँ पे जानकारी मिलती है। और ये जो सामने पब्लिक चैनल है ये भी आपको इम्पोर्टेंट है, यहाँ से भी ज्वाइन कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है। वही अगर आप इस यूज़र नेम को भी सर्च करते हो तो भी आपको ये अकाउंट जो है वो टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा। तो अभी स्टार्ट करते हैं Bank Nifty का नेक्स्ट मूवमेंट का एनालिसिस करना। तो फिलहाल डेली चार्ट के ऊपर Nifty बैंक ने एक बेरिश कैंडल फॉर्म की है कल एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल फॉर्म करने के बाद आज जाके फिर से Nifty बैंक ने हमें एक निगेटिव क्लोजिंग दी है। 200 पॉइंट्स नीचे गिरकर Nifty बैंक आज बंद हुआ है और यहाँ से फिर से एक बार 38,000 का लेवल ब्रेक हुआ है। तो कॉल ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें तो कॉल साइड में जो सबसे ज़्यादा हमें ओपन इंटरेस्ट बना हुआ दिख रहा है वो दिख रहा है 38,500 के लेवल के ऊपर। वही सेकेंड हाईएस्ट की बात करें तो 39,000 के ऊपर हमें सेकेंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ दिख रहा है। कॉल राइटिंग की बात करें तो यहाँ से हमें एक मेजर कॉल राइटिंग देखने को मिली है अपसाइड के लिए। तो यहाँ पे Nifty बैंक के लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है 38,400 एंड 500 के जोन को क्लियर करना, लेकिन अगर एक बार ये लेवल, ये जोन क्लियर हो जाता है तो यहाँ से एक तेज रिकवरी हम लोग देख सकते हैं जो Nifty बैंक को इंट्राडे में ही 39,000 की तरफ भी लेके जा सकती है। और एक बार ही 39,000 के ऊपर जा गया अगर Bank Nifty और यहाँ से स्टेबल हो जाता है एक से दो सेशन के लिए, तो हम लोग जल्दी ही 40,000 तक के भी लेवल्स Nifty बैंक के अंदर देख सकते हैं। वही पुट साइड में सपोर्ट की बात करें तो देखिए सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट हमें फिलहाल दिख रहा है वो दिख रहा है सिक्स थर्टी सिक्स थाउजेंड के लेवल के ऊपर। और पुट राइटिंग की बात करें तो उतनी बढ़िया पुट राइटिंग हमें नहीं दिख रही है, सबसे ज़्यादा हुई थी 26,000 की, लेकिन 38,000 के लेवल के ऊपर। और यहाँ पे 38,000 का लेवल तो Nifty बैंक ने होल्ड नहीं किया है क्योंकि सामने 69,000 का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। और यहाँ पे Nifty बैंक के लिए अगर 38,000 रेजिस्टेंस बनता है तो गिरावट बढ़ने के चांसेस है। फिर Nifty बैंक डाउन साइड के लिए 37,500 और 300 के सपोर्ट को टेस्ट जरूर करेगा। तो अगर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में 38,000 के बिलो ही रहता है Nifty बैंक तो यहाँ से गिरावट बढ़ने के चांसेस बने हुए हैं। वही अभी अगर चार्ट के ऊपर देखें इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स, तो देखिए फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है यहाँ से वो है 37,850 एंड 810 का लेवल। अगर ये लेवल से नीचे Nifty बैंक फिसल जाता है या फिर इससे नीचे ट्रेड करता है 15 से 30 मिनट के लिए तो गिरावट बढ़ जाएगी। Nifty बैंक हमें 37,550 और 610 तक गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। फिर नेक्स्ट सपोर्ट लेवल यहाँ पे बना हुआ है और अगर ये भी होल्ड नहीं होता है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 37,350 का लेवल। अपसाइड की बात करूँ तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस है 38,080 का लेवल।
अगर ये रेजिस्टेंस Nifty बैंक पार कर लेता है तो यहाँ से नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस लेवल है वो है 38,350 एंड 38,510 का लेवल। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं Nifty बैंक के लिए जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर यहाँ तक देखा है तो लाइक करके ही जाना, और अगर वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.